नमस्कार M V health tips channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें, क्योंकि हम आपके सामने कुछ ऐसी टिप्स, ऐसी जानकारी लेकर आते हैं जो आपके लिए जाना बेहद इंपॉर्टेंट और आपके लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक होते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में देखते हैं क्या है खास। जी हाँ दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको एक ऐसा नुस्खा बता रहे हैं जिनसे आप अपने बालों को चमत्कार काले व घने बना सकते हैं आसानी से। और इससे सरल उपाय आज तक घरेलू कोई भी उपाय बना नहीं है। जो इस उपाय को इस्तेमाल कर लेगा वह अपने बालों को अच्छा कर लेगा। जी हाँ दोस्तों, आपको इसमें कोई एक्स्ट्रा पैसा खर्च करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। दोस्तों, इसमें आपका कोई भी पैसा खर्च नहीं होगा, आपके घर में ही सामान आपको मिल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आप जब भी घर में चावल बनाते हैं तो आप खुले चावल बनाइए और खुले चावलों में थोड़ा सा पानी ज़्यादा मात्रा में रखिए और फिर उसके बाद जो आपने पानी ज़्यादा रखा है उस माड़ के पानी को आप निकाल लेंगे और चावल को खा लेंगे और दूसरी ओर माड़ का पानी आपके काम आ जाएगा बालों के लिए। जी हाँ दोस्तों, चावलों का माड़ होता है वह प्रोटीन व विटामिन से जुड़ा हुआ होता है। ये आपके बालों के लिए इतना फायदेमंद है जिसकी आप कल्पना भी नहीं कर सकते। दोस्तों, इसके लिए आपको करना क्या है, अगर आप भी अपने बालों में चमक लाना चाहते हैं तो चावल का दूध एक कप ले और उसे दो तीन बड़े चम्मच शहद मिलाएं। चावल को पानी के साथ पीसकर चावल का दूध तैयार कर ले। चावल बहुत आसानी से पीसकर बारीक हो जाते हैं दोस्तों। चम्मच से इनको अच्छी तरह से मिला लें। इस मिश्रण को बाल, स्कैल्प और बालों के सर पर अच्छी तरह से लगाएं। पाँच से बीस मिनट तक इसे ऐसे ही छोड़ दें। फिर सामान्य पानी से अच्छी तरह से अपना सर धो लें। फिर देखिए आपके बाल कैसे बहुत ज्यादा चमकदार और जादू का इतना असर हो जाएगा कि आपके बाल घने भी हो जाएंगे साथ के साथ। जी हाँ दोस्तों, डैमेज बालों को यह सुधारता है। हेयर स्ट्रेटनर और केमिकल से ज्यादा इस्तेमाल बाल खराब हो चुके हैं तो इस मामले में चावल आपके लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद साबित होते हैं। शैम्पू के बाद चावल के पानी को हल्के हाथों से स्कैल्प पर मसाज करें। पाँच मिनट के इसे ऐसा ही छोड़ दें और फिर इसे साधारण पानी से आसानी से आप अपने बाल धो सकती हैं। जी हाँ दोस्तों, फिर आप देखेंगे कि आपके बाल डैमेज होने से बच रहे हैं। बालों को टूटने से भी रोकता है। कई बाल बाल काफी कमजोर हो जाते हैं और आसानी से टूटने लग जाते हैं। ऐसा अमीनो एसिड, विटामिन और मिनरल्स की कमी के कारण होता है। इसलिए अपने बालों पर चावल से मसाज करने से आपको बहुत ज्यादा फायदा मिलता है ताकि आपके बाल मजबूती बनी रहे। बालों को ज्यादा पोषण तत्व देने के लिए इसमें रोजमेरी, लेवेंडर या टीटी जैसे एसेंशियल ऑयल मिलाएं कि आप देखेंगे आपके बाल टूटने से बच रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, शैम्पू और कंडीशनर कैसे करना है ये भी हम आपको बता देते हैं।
चावल का पानी एक बेमिसाल शैम्पू है। इसमें पीसे हुए आंवला, शिकाकाई व संतरे के छिलकों को मिलाकर अपने बालों पर इसे अच्छी तरह से लगाकर धोएं। यह सिर्फ शैम्पू ही नहीं बल्कि कंडीशनर का भी काम करता है। चावल का पानी सिर्फ आपके बालों को मजबूत बनाता है बल्कि आपके बालों को चमकदार भी बनाने में बहुत ज्यादा मदद करता है। बालों में रूखी सूखी बेजान हटा त्वचा को हटाने के लिए आप चावल के पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं। बालों में रूसी हटाने के लिए चावल का मार थोड़ा सी शिकाकाई पाउडर मिलाकर अपने बालों पर लगाएं। कुछ देर तक इसे लगा रहने दें और थोड़ी देर बाद इसे अपने सूखे पानी से धो लें। रूखी सूखी बेजान त्वचा और रूसी दूर हो जाने लगेगी। अगर धूल मिट्टी के कारण आपके बालों में खुजली की समस्या हो तो छोटे प्याज में नारियल का तेल के साथ उबाल लें और इसे अच्छी तरह से करने दें। फिर अपने बालों में बेसन और चावल के पानी का मिश्र बनाकर उससे पानी से अपने बालों को धोएं तो आपके देखेंगे कि आपको रूसी और खुजली दोनों गायब हो गई है। तो दोस्तों, आप सब भी इन सब उपायों का उपाय कर कर अपने बालों को बेजान होने से बचा सकते हैं, टूटने से बचा सकते हैं, सफ़ेद होने से बचा सकते हैं। तो दोस्तों, यदि आपके बाल टूट रहे हो तो आप इनसे भी बचा सकते हैं। तो दोस्तों, मेरे बताए गए उपाय बिल्कुल आयुर्वेदिक है, इनसे आपको कोई भी नुकसान नहीं होगा, तो आप इनका बेनिश्चित होकर भी इस्तेमाल कर सकती हैं। दोस्तों, मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें, क्योंकि हम आपके सामने कुछ ऐसी टिप्स, ऐसी जानकारी लेकर आते हैं जो आपके लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी होती है। दोस्तों, मेरे वीडियो को लाइक जरूर करें, क्योंकि हमें ऐसे ही कुछ वीडियोस बनाने की प्रेरणा मिलती रहती है।